Hello everyone, this is Ankita and welcome to Techno Lore. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं जो आपका यहाँ पर स्पॉट एडमिशन के लिए आपका जो भी रिजल्ट था वो यहाँ पर डिक्लेयर हो चुका है। तो सबसे पहले आपको वही चेक करना है और देखना है कि आपको यहाँ पर स्पॉट राउंड के अंदर यानी कि आपका जो मॉपअप राउंड है उसके अंदर आपको यहाँ पर कौन सा कॉलेज मिला है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, जो आपकी निम्मी वाली साइड है वहाँ पर ओपन, जैसे ही आप क्लिक करोगे तो वहाँ पर क्या है कि spot admission registration link, login and check allotment, इस तरह का आपको लिंक वहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। सिंपल कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पर करना है क्लिक, और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो जिस भी यहाँ पर आपकी रजिस्ट्रेशन ईमेल और जिस भी मोबाइल नंबर से आप रजिस्टर्ड थे उसको यहाँ पर डाल लेना है, जैसे आपने पहले भी किया हुआ है। तो फटाफट से हम सारी चीज़ों को यहाँ पर कर लेते हैं फिलअप। तो देखिए आप देख सकते हैं कि सारी चीज़ों को हमने यहाँ पर क्या किया है, फिलअप कर लिया है और आपने कैप्चा कोड डाल लेना है। देन आपने सिंपल करना है लॉगिन पर क्लिक, और जैसे ही आप यहाँ पर लॉगिन पे करोगे क्लिक, वैसे ही जितनी भी डिटेल्स है आपकी वो यहाँ पर ओपन होके आ जाएगी। और देन आप देख सकते हो कि यहाँ पर जिस भी कैंडिडेट का मैंने यहाँ पर लॉगिन किया है उनकी ट्रेड है सीएसए, साथ में उन्होंने स्पॉट राउंड के लिए यहाँ पर क्या किया था, पार्टिसिपेट किया था, और उनको यहाँ पर क्या है कि nsti चेन्नई जो है वो यहाँ पर फाइनली मिल चुका है। तो बात अब ये है कि चलो यहाँ पर हमने पार्टिसिपेट भी कर लिया, साथ में अपना क्या है कि जो भी आपका यहाँ पर रहा है कॉलेज, यानी कि nsti चेन्नई हो सकता है आपका, बेंगलोर हो सकता है या फिर हैदराबाद, कोई भी आपका कॉलेज हो सकता है जहाँ पर भी आपने चॉइस फिल किया हुआ था। तो फाइनली वो अगर आपको मिल गया है तो अब आपको क्या करना है, तो देखिए यहाँ पर नीचे आपको क्या दिया हुआ है, इसे आप अच्छे से रीड करेंगे कि आपका जो भी ये आया हुआ है कि आपको ये वाला कॉलेज मिला है उसको आपने डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड आप कहाँ से करोगे, तो देखिए नीचे ब्लू कलर का आपको दिख रहा है डाउनलोड अलॉटमेंट एक्नॉलेजमेंट, यानी कि ये जो लेटर है उसे आपने डाउनलोड कर लेना है, संभाल कर रख लेना है। अब तीसरी चीज़ क्या है, सब यहाँ पर ये पूछ रहे थे और अभी तक जो कंफर्मेशन था एडमिशन के लिए कि दी क्या अगर हमें आ, कोई कॉलेज मिला है तो वहीं पर जाके एडमिशन करवाना होगा। तो एक्चुअली अभी तक तो यही था, लेकिन इन्होंने ये चीज़ यहाँ पर क्या कर दी है, क्लियर कर दी। देखिए अगर आपको चेन्नई मिला है तो आपको चेन्नई ना जाके आपको क्या करना है, nearest nsti, ये चीज़ इन्होंने साफ-साफ यहाँ पर मेंशन कर दी है कि आपको nearest nsti में जाकर अपना प्रोविजनल एडमिशन, यानी कि उसको आप बोल सकते हो सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन, ये आपको करा लेना है जाकर। अग-, जैसे कि आज आपको यहाँ पर रिजल्ट शो हो गया है तो आज शाम तक अभी आपके पास टाइम है, 5 बजे अगर आप nearest nsti जा सकते हैं तो वहाँ पर जाके आप क्या करोगे कि, अ, जाके आप जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, डॉक्यूमेंट्स मैंने ऑलरेडी बता रखे हैं कि प्रोविजनल एडमिशन यानी कि सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के टाइम कौन-कौन से लगते हैं, तो आप उन्हें लेकर जाइए और फटाफट से आज की डेट में क्या करवा लीजिए, अपना सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन को कंप्लीट करवा लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, 15 से पंद्रह तक आप हर हाल में जो फाइनल एडमिशन है, देखिए चाहे नोटिस आए या फिर ना आए, फिलहाल जो फाइनल डेट है वो आपकी यहाँ पर पंद्रह दिसंबर है। तो पंद्रह दिसंबर तक आप सभी यहाँ पर अपना फाइनल एडमिशन करवा लीजिए, जो भी nsti आपको फाइनल मिला हुआ है, क्योंकि पंद्रह के बाद से आपका सेशन स्टार्ट भी हो सकता है या फिर हो सकता है कि वो यहाँ पर फाइनल एडमिशन करके आपका हॉस्टल वगैरह अलॉटमेंट करके आपको वन जनवरी या फिर फिफ्टीन जनवरी से भी यहाँ पर बुला सकते हैं। तो कोशिश ये करिए कि पंद्रह तक आप पहुँच कर यहाँ पर अपना फाइनल एडमिशन करवा लीजिए। साथ में अभी फ़िलहाल के लिए आपको क्या करना है, सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन करवाने के लिए आपका जो nearest nsti होगा वहाँ पर जाके अपना सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन करवाना है। तो क्लियर है ये सारी चीज़ें। आज की इस वीडियो में यहीं तक था। बाकी की वीडियो को देखने के लिए, बाकी की जानकारी को जानने के लिए आप हमारे चैनल पे बने रह सकते हैं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते रहेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।